नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में। देखिए आज जो मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे स्टॉक की बात करने वाला हूँ, एक Penny Stock है जो यहाँ से चार गुना भी हो सकता है। ठीक है, मैं बात करने वाला हूँ टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट की। ठीक है, ये जो शेयर अभी फिफ्टी रुपीज़ के आसपास चल रहा है। ठीक है, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये मर्ज होने वाला है network 18 मीडिया के साथ। ठीक है, तो ये जो शेयर है टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट, ये नेटवर्क 18 मीडिया के साथ ये मर्ज होने वाला है। और अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि कितने शेयर पर, यानी कि टीवी एटीन के कितने शेयर पर नेट, network 18 के कितने शेयर मिलेंगे। ठीक है, तो बने रहिए इस वीडियो में, बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए ये जो शेयर है network 18, ये तो आपको पता ही होगा कि रिलायंस की चाइल्ड कंपनी है ये, मतलब कि रिलायंस का इसमें मोस्टली स्टेक है। अगर हम ऑल टाइम पर देखें तो ये शेयर जो है ये देखिए आप 110 के आसपास भी गया हुआ है। इससे पहले थोड़ा सा जूम करूं तो समझ में आएगा आपको, ये 110 के आसपास भी गया हुआ है। ये देखिए यहाँ पर अगर मैं इसको यहाँ पर जूम करता हूँ 110 के आसपास गया हुआ है। ठीक है, और देखिए इसके सब, सबसे खास बात यह है कि इसका जो बुक, बुक वैल्यू है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो बुक वैल्यू है ये सौ रुपये है, यानी कि स्टॉक का भाव जो है वो सौ रुपये उससे ज़्यादा होना चाहिए, जो कि अभी पचास के आसपास चल रहा है, तो अंडर वैल्यूड है, ये तो बात पक्की है। ठीक है, अब अगर बात करते हैं नेटवर्क 18 मीडिया की, तो देखिए ये जो स्टॉक है, अगर इसके ऑल टाइम की बात करते हैं तो ये स्टॉक गया हुआ है आपको पाँच सौ रुपये से ऊपर भी गया हुआ है ये स्टॉक। ठीक है, और आज देखिए अभी 87 पर है। और अगर हम इसकी बुक वैल्यू की या फिर बाकी चीज़ों की बात करें, पी रेशो की बात करते हैं तो ये जीरो है, जबकि यहाँ पर इंडस्ट्री का जो पी रेशो है वो 16 है। देखिए बुक वैल्यू इसकी भी 124 और अभी एक सौ सत्तासी के आसपास चल रहा है। ठीक है, तो इन दोनों का जब मर्जर हो जाएगा ना तो कंपनी बहुत बड़ी होने वाली है, मतलब बहुत बड़ी इन द सेंस कि नाइन थाउजेंड जो है इसका मार्केट कैप है और इतना ही शायद इसका भी है। देख लेते हैं एक बारी, देखिए एट एट थाउजेंड के आसपास करोड़ के आसपास इसका है, तो फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास का टोटल कंपनी की जो है मार्केट कैप हो जाएगी। और पैट भले ही इसका ज़्यादा हो, लेकिन देखिए अगर आपको पैट और ये सब चीज़ें थोड़ा सा बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करनी है तो फिर आप एसबीआई के बॉन्ड ले लो भैया, उसमें बिल्कुल आपको गारंटी रिटर्न मिल जाएगा। शेयर मार्केट में थोड़ा बहुत रिस्क रिस्क तो लेना ही पड़ता है। तो अगर इसकी टेक्निकल की बात करें तो ये देखिए स्टॉक पिछले एक साल में देखिए इकतीस परसेंट भागा है, <clears throat> तीन साल की बात करें तो एक सौ इकतालीस परसेंट, और यहाँ पर इसने जो है 98 या फिर एक सौ तेरह रुपये के आसपास का हाई भी बनाया था अप्रैल 2022 में। और इस, अगर इसकी ऑल टाइम की बात करें तो स्टॉक अपने हाई से बहुत कम पर है। तो ये रिलायंस कंपनी का इसमें स्टेक है और दोनों का मर्जर होने के बाद मुझे लगता है कि ये स्टॉक बिल्कुल ऊपर जाना ही जाना चाहिए। जिस तरह से इसका टेक्निकल चार्ट बन रहा है वो भी काफ़ी स्ट्रांग बन रहा है, बन रहा है नेटवर्क 18 मीडिया का। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, share and comment. Thank you, tata, bye bye.